हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करेंगे एशिया कप का जो आज का पहला मुकाबला खेला जाएगा श्रीलंका वर्सेस अफगानिस्तान के बीच में। फुल प्रीव्यू लेके आए हैं। जब ये दोनों टीमें आपस में खेलती है तो क्या रिकॉर्ड है, जब ये टीम के प्लेयर से ग्राउंड पे खेलते हैं तो क्या रिकॉर्ड है, कौन सा प्लेयर कब अच्छा रहेगा, कब हम किस प्लेयर पे रिस्क ले सकते हैं और क्यों, सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बताएंगे, जिससे आपको अपनी फैंटेसी टीम बनाने में काफ़ी मदद मिलने वाली है। तो बस आपको पूरा वीडियो ध्यान से देखना है, कहीं पे भी मिस नहीं करना है। एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है कि देखो, आफ्टर टॉस की जो भी अपडेट रहेगी और इस वीडियो के बाद जो भी न्यूज़ आएगा वो हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे इन्फॉर्म करते हैं फाइनल टीम के साथ। तो अगर आप अभी तक टेलीग्राम चैनल पे नहीं जुड़े हैं, जो कि बिल्कुल फ्री है, तो जल्दी से जाइए जुड़ जाइए, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में दिया गया है। तो जाइए जुड़ जाइए। ये मैच खेला जाएगा दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम। जो ये पिच है वो अगर हम ओवरऑल देखें, सॉरी इंटरनेशनली देखें, ओवरऑल छिहत्तर मैच में 143 का एवरेज स्कोर है और सिर्फ छः बार 190 के पार गया है और उसमें से नौ बार 170 टू 189 के पार गया है, यानी कि ये और मैक्सिमम टाइम 140, अ, 150 के समथिंग स्कोरिंग रहा है। यानी कि ये जो मैचेस यहाँ पे हुए हैं इंटरनेशनली वो मैक्सिमम टाइम लो स्कोरिंग ही रहे हैं। लेकिन अब अगर हम बात करें जुलाई 2022 में यहाँ पे जो कुछ इंटरनेशनल मैच खेले गए थे, तो ये मैच, ये जो ग्राउंड है वो बैटिंग फ्रेंडली तैयार किया जा रहा है, क्योंकि रिसेंटली जुलाई 2022 में जो यहाँ मैच खेले गए नामीबिया और इंडिया, यहाँ पे आप देखेंगे इंडिया ने 136 बनाए। चलो ये तो कमज़ोर टीम और मजबूत टीम थी। यहाँ पे आप देखो पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया 176, 177, यहाँ पे आप देखेंगे ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड 173, 172, यानी कि यहाँ पे 170 के समथिंग बने हैं और वो चेज भी हुए हैं। तो लास्ट के कुछ मैच, अ, साल से यहाँ पर जो मै-, जो पिच तैयार की जा रही है वो बैटिंग फ्रेंडली भी बनाई गई है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान देना जो मैच है अभी के लिए कि ये जो विकेट है वो एक न्यूट्रल है with slight advantage for batsman. उसके अलावा जो स्पिनर और पेसर की बात करें तो अभी जो हमने तीन मैच देखे उसमें 12 विकेट स्पिनर और 12 विकेट पेसर, यानी ओवरऑल यहाँ से बैलेंस्ड सपोर्ट है, ओवरऑल बैलेंस्ड विकेट है, स्लाइट एडवांटेज फॉर बैट्समैन। इसके अलावा कुछ भी अपडेट आता है पिच के बारे में मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जल्दी से जुड़ जाइए, बिल्कुल फ्री है। हेड टू हेड की बात करें, एक मुकाबला खेला गया वो श्रीलंका ने जीता है, ठीक है। दोनों ही टीम की बैटिंग बॉलिंग स्टाइल अभी के लिए जो प्लेइंग 11 मान के चल रहे हैं वो चीज़ से आप देख लीजिएगा। यहाँ पर दो लेफ्ट हैंडर है, ठीक है, और सॉरी तीन लेफ्ट हैंडर है, और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी तीन लेफ्ट हैंडर है। तो जो ही, जो दोनों ही टीम के ऑफ स्पिनर है, जैसे यहाँ पे तीक्षणा हो गए और यहाँ पे मोहम्मद नबी हो गए और मुजीब रहमान हो गए, ये लोग पे आप लोग नज़र ब-, गड़ाए रख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा श्रीलंकन team playing 11 with recent score, जो रिसेंटली इन्होंने क्रिकेट खेली है जैसे ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट खेली है, तो उसके मैंने रिसेंट स्कोर लिख दिए हैं।
अगर आप देखेंगे तो पी निशंका, असलांका, तो दसुन सनाका, वानिंदु हसरंगा, ये लोग टीम के इंपॉर्टेंट प्लेयर है। बट कुशल मेंडिस, बी राजापक्सा कभी भी अच्छा कर सकते हैं, यहाँ से तीक्षणा कभी भी अच्छा कर सकते हैं, डी चमीरा फर्स्ट बॉलिंग के केस में अच्छा कर सकते हैं, बट इनका रिसेंट फॉर्म उतना बेहतर नहीं है। तो ये चीज़ें आप देखते हुए चलना। इनका रिसेंट फॉर्म मैंने इनके सामने लिखा हुआ है, जैसे वानिंदु हसरंगा का फॉर्म जो है, अगर इन्होंने जो आईपीएल क्रिकेट खेला है तो उस पर का मैंने लिख रखा है, किसी ने इंटरनेशनल क्रिकेट खेला है तो मैंने इंटरनेशनल क्रिकेट का लिख रखा है। कुल मिला के मोस्ट रिसेंट फॉर्म मैंने लिख रखा है, ठीक है। जिससे अगर आप देखेंगे तो पी निशंका का फॉर्म ठीक है, असलांका का फॉर्म ठीक है, राजापक्सा थोड़ा स्ट्रगल किया है, कुशल मेंडिस का फॉर्म ठीक है, आप देखेंगे इन्होंने स्कोरिंग की हुई है। उसके अलावा डी सनाका का फॉर्म ठीक है, ओके। अब देखो यहाँ पे इनकी टीम से कौन कहाँ पे बॉलिंग डालेगा वो चीज़ देख लेते हैं, और कौन कितने ओवर की बॉलिंग डालेगा। तो इनकी टीम के जो पांच बॉलर रहेंगे वो डी चमीरा, वांडर से तीक्षणा, करुणा रत्न, वनिंदु हसरंगा। अब जो कुछ ओवर डालना चाहेंगे वो डी सनाका डाल सकते हैं, ठीक है, और वो शेयर करेंगे या तो करुणा रत्न या वांडर से। इसके अलावा इनके जो ओपन बॉलर हैं डी चमीरा, करुणा रत्न, दत्त में डी चमीरा, वानिंदु हसरंगा, करुणा रत्न। अब इनकी टीम ने सिर्फ दो ही स्पिनर मैंने दो ही फास्ट गेंदबाज दिखाए हैं खेलते हुए। तीसरे फास्ट गेंदबाज के रूप में अगर डी सनाका खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर ये लोग वॉन्डर से की जगह पे एक एक्स्ट्रा पेसर खिला सकते हैं, चाहे वो असीता फर्नांडो हो या फिर नुवन थुसारा हो। तो अगर ऐसा होगा तो फिर डी सनाका का थोड़ा सा वैल्यू कम हो जाएगा in compare to third pacer, ठीक है। वो चीज़ जो मैंने आपको बताया, तो ध्यान रखना। अब श्रीलंकन टीम के प्लेयर वाइज स्टैट्स हम देख लेते हैं। देखो जो सेक्शन वाइज स्टैट्स मतलब इसलिए है, जो स्टैट्स अच्छा रखते हैं उनको मैंने येलो कलर से मेंशन किया हुआ है। यहाँ पे तीनों का स्टैट्स थोड़ा एवरेज है, जैसे कि राजापक्सा का तेईस का, इनका बीस का, इनका बीस का, तो कुछ खास नहीं है टी ट्वेंटी क्रिकेट के नज़रिए से देखें तो, इसलिए मैंने इन लोगों को येलो कलर से मेंशन नहीं किया है। बट जैसे देखो कुछ प्लेयर्स को मैंने येलो कलर से मेंशन किया हुआ है, जैसे असलांका, पी निशांका एंड ये बांद्रा, इन लोगों का रिकॉर्ड अच्छा है ओवरऑल, प्लस इनका रिसेंट फॉर्म भी मैंने सामने लिखा हुआ है, तो आप लोग को ईजी होगा कि समझने में कि कौन सा प्लेयर का रिसेंट फॉर्म अच्छा है, कौन से प्लेयर का रिकॉर्ड अच्छा है। तो ये चीज़ें अभी आप रिकॉर्ड देखते हुए चलो कि किसका अच्छा है, जब हम टीम बनाएंगे वहाँ पे हम ये देख लेंगे कौन प्लेयर कब कहाँ पे किस सिचुएशन में हमें रिस्क लेना है उसको छोड़ के, या कब किस प्लेयर को हमको लेना ही लेना है, वो चीज़ हम वहाँ समझेंगे जब हम प्लेयर सेलेक्ट करेंगे। तो अभी चीज़ आप ये चीज़ देखते हुए चलिएगा। यहाँ से ये तीन इंपॉर्टेंट हो गए। गुनाथिली का अट्ठारह का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म देख सकते हो। अ, इसके अलावा ऑलराउंडर सेक्शन में इनके तीन प्लेयर हैं जो तीनों ही इंपॉर्टेंट है, वनिंदु हसरंगा, धनंजय डिसिल्वा और डी सनाका। तीनों का फॉर्म ठीक ठाक, फॉर्म नहीं, रिकॉर्ड अच्छा खासा है ऑलराउंड परफॉर्मेंस के हिसाब से देखा जाए तो, ठीक है। इसके अलावा बॉलर्स में इनकी बात करें तो इनके बॉलर्स में किसी का रिकॉर्ड उतना अच्छा तो नहीं है, जैसे कि आप देखेंगे तीक्षणा अठारह मैच में सोलह, डी चमीरा पचास मैच में अड़तालीस, चमिका करुणारत्ने पच्चीस मैच में ग्यारह, इस तरीके से किसी का खास रिकॉर्ड तो नहीं है, बट आप इनका recent form bowling record plus recent form यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा एक चीज़ और कि फाइनल अपडेट जो भी आएगा मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे इन्फॉर्म करूँगा। अगर आप टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वहाँ पे जुड़ना बहुत ज़रूरी है। और एक चीज़ कि माई फेबुलन पे अगर आप खेलना चाहते हैं, इंटरेस्टेड है तो खेल सकते हैं। यहाँ पे आपको डेली दस हज़ार का फ्री गिव मिलेगा एशिया कप के मैच में।
अभी भी एक लगा होगा, आप जाके देख सकते हैं। यहाँ पे क्या है कि सेकंड इनिंग भी खेल सकते हैं, इंस्टेंट विड्रॉल है, डेली गिव फ्री गिव है, लोएस्ट एंट्री फी है, साइन अप बोनस मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया उससे साइन अप करेंगे तो मल्टी स्पोर्ट है, मेगा लीडर बोर्ड है, लीडर बोर्ड भी चलेगा। तो कुल मिला के यहाँ पे बहुत सारे फायदे हैं, अगर आप इंटरेस्टेड है तो साइन अप कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है। अब देखो अफगानिस्तान की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो इनका भी जो रिसेंट स्कोर है, अभी ये लोग जिम्बाब्वे के अगेंस्ट क्रिकेट खेले हैं, उसके पहले भी ये लोग क्रिकेट खेले हुए हैं तो बांग्लादेश के अगेंस्ट, तो उन लोगों का जो, जो रिसेंट फॉर्म है वो चीज़ मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। जैसे जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो है जजाई, शाहिदी, नजीबुल्लाह जदरान, मोहम्मद नबी, रशीद खान, नवीन उल हक, फजल हक फारूकी और मुजीब रहमान। इन लोगों का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो जिसका अच्छा है। यहाँ से हजरतुल्लाह जजाई का फॉर्म ठीक ठाक है, गुरबाज का भी फॉर्म ठीक ठाक है। उसके अलावा शाहिदी क्या डोमेस्टिकली फॉर्म है, ठीक है, डोमेस्टिक का फॉर्म है ये, ना कि इंटरनेशनल। इंटरनेशनली फॉर्म मैं आपको अभी नीचे दिखा दूंगा। नजीबुल्लाह जदरान का भी फॉर्म ठीक ठाक है, तो ये चीज़ें आप देखते हुए चल सकते हैं। नबी का फॉर्म थोड़ा सा गड़बड़ है बैटिंग से, बट ये इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, ये चीज़ ध्यान रखना। रशीद खान का भी देख सकते हैं। अब इनकी टीम से जो अच्छे खासे ओवर्स की बॉलिंग डालेंगे वो कौन कौन है, देखो एक तो रशीद खान हो गए, नवीन उल हक, फजल हक फारूकी, ये तीन के आप चार चार ओवर देख सकते हैं। इसके अलावा मुजीब हो सकता है शेयर कर जाए, अदरवाइज इनके चांसेस है अच्छे खासे ओवर डालें। अब जो बचा है, जो चार ओवर बचेगा, या तो यही ये मतलब उमर जाई और नबी, ये लोग शेयर करेंगे आपस में, ठीक है, ये चीज़ ध्यान देना। जो डेथ में आएंगे वो है फजल हक फारूकी और नवीन उल हक, ये चीज़ वही है। हो सकता है राशिद खान आपको डेथ में दिख जाए, ये चीज़ वही है जो मैंने अभी आपको ऊपर बताया, ठीक। अफगानिस्तान के प्लेयर वाइज स्टैट्स देखेंगे तो वह इनका भी वही चीज़ है, येलो कलर से जो मेंशन है वो थोड़ा इंपॉर्टेंट प्लेयर है स्टैट्स के अकॉर्डिंग। अगर हम टीम बनाएंगे वहाँ पे हम प्लेयर्स का नेचर के अकॉर्डिंग देखेंगे कितना इंपॉर्टेंट है। अभी सिर्फ स्टैट के अकॉर्डिंग देखते हुए चलते हैं। यहाँ से गुरबाज पच्चीस का एवरेज है, उसके बाद जजाई शाहिद ना खेले। इनके बॉल बैट्समैन सेक्शन से शाहिदी, जिनका जो अभी अगर आप देखेंगे तो इनका जो रिसेंट फॉर्म है डोमेस्टिक में तो अच्छा है, बट इंटरनेशनली एक मैच में ग्यारह, एक मैच में छत्तीस। उसके बाद जजाई तैंतीस का एवरेज है, नजीबुल्लाह जदरान भी तैंतीस का एवरेज है, उस्मान गनी सत्ताईस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म दो बड़ा स्कोर है। इब्राहिम जदरान रिसेंटली ठीक ठाक स्कोरिंग किया बट बॉलिंग नहीं की हुई है, डोमेस्टिकली चौंतीस का एवरेज है और इंटरनेशनली पंद्रह का एवरेज है। इसके अलावा इनके बॉलिंग से ऑलराउंडर सेक्शन से मोहम्मद नबी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बाकी किसी का रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है। इनका तेईस का एवरेज है, अस्सी विकेट है छियानवे मैच में। बाकी ये लोग का एवरेज रिकॉर्ड है थोड़ा सा और बॉलिंग के थोड़े कम चांसेस रहते हैं, इसलिए मैंने इंपॉर्टेंट सेक्शन में नहीं डाला। समीमुल्लाह शनवारी और अशरफ शाहिद ना खेले। इनके बॉलिंग सेक्शन से रशीद खान, मुजीब रहमान, फजल हक फारूकी, नवीन उल हक, फरीद मलिक, इन लोगों का रिकॉर्ड अच्छा है। रशीद खान का छियासठ मैच में एक सौ बारह, अट्ठाईस मैच में अड़तीस, मुजीब का, फजल हक फारूकी नौ मैच में बारह और नवीन उल हक अठारह मैच में पच्चीस। बाकी नूर अहमद एक मैच इंटरनेशनली एक मैच में चार विकेट, डोमेस्टिकली तैंतालीस मैच में तैंतालीस विकेट। निजात मसूद चौबीस मैच में पच्चीस विकेट, इंटरनेशनली तीन मैच में चार विकेट है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें हेड टू हेड, जब ये दोनों टीमें आपस में खेलती हैं तो कौन से प्लेयर का रिकॉर्ड अच्छा है। देखो इन तीनों ने, इन दोनों ही टीमों ने एक ही बार मैच खेला है, ठीक है, इस वजह से इनका हेड टू हेड कम मिलेगा और प्लेयर बैटल तो ऑलमोस्ट ना के बराबर है। तो ये चीज़ मत समझना कि हमने वो चीज़ मिस कर दिया है, प्लेयर का स्ट्रेंथ और वीकनेस जो प्लेयर बैटल से मिलता है वो चीज़ इस मैच में आपको नहीं मिल पाएगा, क्योंकि इन दोनों का मैच ही नहीं हुआ ज़्यादा, एक ही बार हुआ है दो हज़ार सोलह में। तो अफगानिस्तान की तरफ से वहाँ पर शमीमुल्लाह शनवारी ने इकतीस के एवरेज से रन बनाए, दिनेश चंडीमल ने अट्ठारह की एवरेज से।
उसके बाद बॉलिंग से अगर हम बात करें तो नबी एक विकेट, रशीद खान एक विकेट एंड यहाँ से इनका रिकॉर्ड ही नहीं है। इसके अलावा वेन्यू स्टेट्स, जब भी ये दोनों टीम के प्लेयर्स इस ग्राउंड पे खेलें तो पर्टिकुलर प्लेयर का रिकॉर्ड कैसा है, तो कुछ ही प्लेयर्स का रिकॉर्ड मिला है। जैसे अफगानिस्तान की तरफ से नजीबुल्लाह जदरान सतहत्तर का एवरेज है, नबी छत्तीस का, समीउल्लाह शनवारी उन्नीस का, राजा पक्ष यहाँ पे तैंतीस का एवरेज रखते हैं। उसके बाद ग्राउंड स्टेट्स की बात करें बॉलर्स से तो रशीद खान ही ग्यारह मैच में चौदह, उसके बाद फरीद मलिक तीन मैच में सात, नबी छः मैच में पाँच, यहाँ से वनिंदु हसरंगा एक मैच में दो। ये कुछ रिकॉर्ड हो गया वेन्यू रिकॉर्ड। हमने हेड टू हेड देख लिया, वेन्यू देख लिया, प्लेयर के स्टैट्स देख लिया। अब हम चलते हैं प्लेयर सिचुएशन वाइज प्लेयर का सिलेक्शन कैसे करेंगे, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सिचुएशन वाइज प्लेयर एनालिसिस ये होता है कि हमको कब किस प्लेयर को लेना है और कब किस प्लेयर को पे रिस्क लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे गुरबाज, इनका जो नेचर है हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं टोटली, मतलब कभी रन बनेंगे बहुत ज़्यादा, कभी बहुत जल्दी आउट हो जाएंगे, टोटली हिट और मिस टाइप के प्लेयर। लेकिन क्या है कि विकेट कीपिंग कर रहे हैं, और जो मैंने आपको विकेट बताया एक बैलेंस विकेट समझ के टीम बनाना भी ठीक है। अगर शाम को ड्यू का इफेक्ट रहेगा तो मैं वो आपको बता दूंगा टेलीग्राम पे, ठीक है। अभी जो ऑफिशियल पिच रिपोर्ट आएगी उसमें अभी के लिए क्या है कि इनकी टीम देखो यहाँ पे विकेट कीपिंग भी यही करेंगे और ओपन करेंगे तो ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिलेगी, थोड़े से अटैकिंग नेचर में खेलते हैं, आउट होने के चांसेस भी उतने रहते हैं बट रन बनाने के चांसेस भी उतने रहते हैं। तो इनको लिया गया है। चंडीमल एक्सपीरियंस खिलाड़ी तो है, लेकिन इनको टीम टी ट्वेंटी में मिडल ऑर्डर में यूज़ करती है और उतना इंप्रेसिव रिकॉर्ड नहीं रहा है, तो एक एवरेज पिक रहेंगे। कुशल मेंडिस अगर खेलेंगे, भले उतना इंप्रेसिव रिकॉर्ड नहीं है बट पोटेंशियल प्लेयर है। इनका रिसेंट फॉर्म देखेंगे, ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट अच्छा परफॉर्मेंस किया हुआ है, तो अगर ये खेलेंगे और विकेट कीपिंग मतलब मेंशन हुए तो हो सकता है हम इनको कंसीडर कर लें अपनी टीम में, ठीक है, क्योंकि स्मॉल लीग के एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे। अफजल जजाई खेलेंगे नहीं। यहाँ से Najibullah Zadran one of the most consistent batsman of Afghanistan team, जो कि आपको मस्ट पिक है, चाहे कोई सी भी इनिंग हो, फर्स्ट इनिंग में ज़्यादा इंपैक्टफुल रह सकते हैं क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा रन बनाने का मौका मिलेगा मिलेगा, ठीक है। तो मस्ट पिक हज़रतुल्लाह जजाई, ये भी हिट और मिस टाइप के प्लेयर, बल्लेबाजी विकेट पे ज़्यादा चलते हैं। अगर विकेट मुझे पता चला कि थोड़ा सा भी स्लो है तो हो सकता है मैं इनको मिस कर दूँ, बट अभी के लिए क्या है कि थोड़ा अटैकिंग होकर खेलते हैं। अगर श्रीलंकाई बॉलर्स ने स्टार्टिंग में अच्छी बॉलिंग नहीं की तो फिर ये अच्छा खासा रन्स बना सकते हैं पावर प्ले में, इसलिए अभी के लिए इनको लिया। लेकिन इनका डिपेंड रहेगा कि पिच किस किस तरीके की है। अगर पिच स्लो हुई तो इनको हम मिस कर सकते हैं, अदरवाइज पिच अगर थोड़ी सी भी बैटिंग फ्रेंडली हो, जैसे लास्ट के कुछ मैचेस में रही है, जैसे मैंने आपको अभी रिसेंटली जो जुलाई 2022 में दिखाया मैचेस जिसमें अच्छे रन्स बने, तो उसके अकॉर्डिंग अभी के लिए टीम में रखा है, ठीक है। उसके बाद राजा पक्सा, ये भी थोड़े से हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं, इन पे आप भरोसा नहीं कर सकते हैं। रिसेंटली इन्होंने अभी जो आईपीएल खेला था उसमें स्टार्टिंग का कुछ मैच छोड़ दिया जाए तो उसके बाद इन्होंने मतलब टोटली फ्लॉप परफॉर्मेंस दिया और जो रिसेंट फॉर्म है वो भी इतना अच्छा नहीं है। बट देखो आप अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हो अगर विकेट कीपिंग मेंशन हुए। कभी कभार ये एकदम से ऐसी अच्छी पारी खेल के चले जाते हैं जो कि एक तरफा मार्जिन दे जा, दे जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखना, थोड़ा सा रिस्की चॉइस रहेगा, इसलिए अभी के लिए मैंने छोड़ दिया है। उसके बाद सी एस लंका, ये मोस्ट इन्फॉर्म प्लेयर्स में से एक है, ये और पी निशंका। अगर श्रीलंकन टीम में करंट टाइम में कोई बेस्ट बैट्समैन है तो वो P Nissanka and then C S Lanka. C S Lanka थोड़ा तेज़ी से रन्स भी बनाते हैं, रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है, ठीक है, और करंट फॉर्म इनका जो आपने देखा होगा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से इनका फॉर्म अच्छा है, ठीक है। इन्होंने अभी ऑस्ट्रेलियन टीम के अगेंस्ट भी अच्छा स्कोरिंग किया है। पी निशंका कंसिस्टेंट रहते हैं और सदे हुए बल्लेबाज है, थोड़ा समय लेते हैं, उसके बाद अपनी पारी को बिल्ड करते हैं और बड़ी पारी के लिए बड़ी बड़ी टीमों के अगेंस्ट खेली है। तो ये इनको बनाती है एक अच्छा प्लेयर जो कि आपकी फैंटेसी टीम में मस्ट पिक रहेगा। उसके बाद शाहिदी, ये अच्छे प्लेयर है, थोड़ा सा समय लेते हैं देन पारी को बिल्ड करते हैं, लेकिन उसी समय के चक्कर में ये थोड़ा सा अपना जो स्ट्राइक रेट है उसको मेंटेन नहीं कर पाते हैं, थोड़ा सा रिस्की हो जाते हैं। लेकिन डोमेस्टिकली इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, अड़सठ, बासठ, नब्बे इस तरीके से स्कोरिंग की है, ठीक है। तो आप इनको कम मत समझिएगा, बस इंटरनेशनली थोड़ा सा अच्छा स्कोरिंग नहीं आया है। एक जो थर्टी सेवन का स्कोरिंग आया था उसमें फोर्टी वन बॉल्स ले लिए थे इन्होंने, बट फिर भी ये पोटेंशियल वाले खिलाड़ी है, कभी भी बड़ा स्कोरिंग कर सकता है। अगर स्मॉल लीग में आप कंसीडर कर रहे हो, रिस्क लेना चाहते हो तो ले सकते हो, बहुत कम लोग लेके आएंगे लेकिन आपके लिए तुरुप का इक्का हो सकते हैं। उस्मान गनी ये most of the time scoring करके जाते हैं। अभी रिसेंटली आपको पाँच मैच से सिर्फ दो ही मैच में स्कोरिंग दिखेगा। रीज़न यही है कि इनकी टीम ने इनका बैटिंग पोजीशन जो है वो ऊपर नीचे कर दिया था अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, हिटर्स को प्रमोट कर दिया था अभी जो जिम्बाब्वे के अगेंस्ट मैचेस हुए थे, इस वजह से थोड़ा सा इनका जो है अपने परफॉर्मेंस देखा कि डाउन हुआ होगा। बट ये अगर वन डाउन या टू डाउन आते हैं कंफर्म तो फिर ये आपको मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छा परफॉर्मेंस करके देंगे। अभी बैटिंग पोजीशन की वजह से थोड़ा रिस्की रहेंगे स्मॉल लीग में, बट मिनी जील में ट्राई कर सकते हैं। गुनाथिलेका हिट और मिस टाइप के प्लेयर टोटली ज़्यादा भरोसा कर नहीं सकते, या तो बहुत मारेंगे तो बहुत जल्दी आउट होंगे, स्मॉल लीग में टोटली रिस्की प्लेयर है। नीचे शमीम मोल्ला शनवारी खेलेंगे नहीं। इब्राहिम जदरान ये थोड़े से हिटर हैं और इनकी टीम इनको ज़्यादा फिनिशर ही खिला रही है, तो आप यही मान के चलो अगर टीम को ज़्यादा तेज़ी से रन चाहिए तभी ये प्रमोट होंगे, अदरवाइज़ नहीं होंगे। तो टोटली डिपेंड करेगा लक पे सिचुएशन। इनको आप फर्स्ट इनिंग में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, सेकंड इनिंग में भी परफॉर्म कर सकते हैं, बट चांसेस ज़्यादा हैं फर्स्ट इनिंग में, ठीक है। उसके बाद नीचे शायद कोई ना खेले। Wanindu Hasaranga wicket taking bowler है, बॉलिंग ऑलराउंडर आप कह सकते हैं, बैटिंग से शायद उतना परफॉर्मेंस ना कर पाए, कभी कभार अच्छे हिटिंग कर लेते हैं, बट विकेट टेकिंग बॉलर है, मोस्ट ऑफ द मैचेस में आपको विकेट निकालते हुए देखेंगे, कैप्टनसी मटेरियल है। मोहम्मद नबी भी अपनी टीम के लिए देखो रन्स बनाएंगे, प्लस कुछ ओवर गेंदबाजी कर सकते हैं, सामने लेफ्ट हैंडर्स भी है। अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी करती है तो कप्तानी मटेरियल भी रहेंगे, एक्सपीरियंस है, भले इतना अच्छा फॉर्म नहीं है बट बड़े टूर्नामेंट में बड़े प्लेयर्स ही काम आते हैं। उसके बाद डी सनाका को लिया, मैंने ये सोचा अभी कि थर्ड पेसर से एक थर्ड पेसर इनकी टीम से यही खेल रहे हैं, अगर नुवन तुषारा खेल गए वंडर से की जगह पे, देन हम इनकी जगह पे जैसे मैंने आपको बोला कुशल मेंडिस को ले सकते हैं अगर ये विकेट कीपिंग कर रहे हैं तो ध्यान रखना ये सिलेक्शन रहेगा, या फिर हम यहाँ पे तीक्षणा को ले सकते हैं अगर इनकी टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग कर रही है तो, क्योंकि सामने भी लेफ्ट हैंडर्स की कमी नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ें टॉस पे डिपेंड करेगी। डी सना का लास्ट में हार्ड हिटिंग करते, करते, करते हैं मोस्टली, ये कुछ ही मैचेज में परफॉर्मेंस देते हैं, ज़्यादा नहीं देते, लेकिन बॉलिंग बैटिंग दोनों करेंगे, डेट्स वाई मैंने इनको कंसिडर किया हुआ है। Karim Janat average player, Omarzai average player, Dhananjaya de Silva खेलते नहीं है। करुणा रत्न इनको आप बैक कर सकते हैं, कभी कभार गुच्छे में विकेट लेके चले जाते हैं, बट ओवर कटने के चांसेस रहते हैं, और अगर सेकंड पेसर के रूप में खेल रहे हैं तो हो सकता है डेथ में आते हुए दिख जाए आपको करुणा रत्न, ठीक है, और थोड़े से रन्स बनाते हुए दिख जाए तो डबल एडवांटेज हो सकता है। बट अभी के लिए मैंने छोड़ा हुआ है, अभी टीम डिपेंड करता है किस तरीके की सिचुएशन है, जो मैंने आपको बताया अगर आप उसके बेस पे लेना चाह रहे हो तो मिनी जीएल पे ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में थोड़ा रिस्की पिक रहेंगे। अशरफ खेलेंगे नहीं। यहाँ पे देखो रशीद खान मस्ट पिक और Wicket taking bowler any time बल्लेबाजी से भी प्रमोट हो सकते हैं और डेथ में भी आ सकते हैं। Even Wanindu Hasaranga can ball in death, ठीक है, ये भी डेथ में आते हैं। उसके बाद यहाँ पे मुजीब रहमान, सामने लेफ्ट हैंडर्स की संख्या ज़्यादा है, विकेट निकाल सकते हैं। विकेट टेकिंग बॉलर है, रिसेंट फॉर्म थोड़ा गड़बड़ हुआ है, ओवर कटने के चांसेस रहते हैं, बट अभी भी मैंने रिस्क लिया हुआ है। उसके बाद फरीद मलिक अगर खेलते हैं तो एक अच्छे pick wicket taking bowler, but अभी मुझे लगता है नवीन उल हक और फजल हक फारूकी ही खेलेंगे। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो अभी के लिए फजल हक फारूकी सॉरी नवीन उल हक और फजल हक फारूकी ही डेथ में डालेंगे। और नवीन उल हक किसी भी इनिंग में गेंदबाजी डालें, ये विकेट टेकिंग बॉलर है, तो इनको किसी भी इनिंग में ले लेना है। अगर यहाँ से फजल हक फारूकी की टीम फर्स्ट गेंदबाजी कर रही है तो मुजीब की जगह पे हम फजल हक फारूकी को लेके जाएंगे, क्योंकि फिर ये डेथ में आएंगे। तो ये सिलेक्शन टॉस पे डिपेंड करेगा। वंडर से डोमेस्टिकली तो अच्छा परफॉर्म किया, इंटरनेशनली अभी प्रूव करना बाकी है, तो एक एवरेज पिक। एम तीक्षण अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं सेकंड बॉलिंग में, तो डी सनाका की जगह पर हम इनको कंसिडर कर सकते हो। बाकी नीचे कोई ऑप्शन है नहीं जो कि खेलेगा, मुझे लगता है ए फर्नांडो, असिता फर्नांडो खेल सकता है अगर थर्ड पेसर के रूप में, तो हो सकता है डेथ में आए। वही चीज़ तुषारा के ऊपर लागू होती है, दोनों डिसेंट बॉलर हैं। अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग कर रही है, अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो ले सकते हो, अदरवाइज एक एवरेज ऑप्शन ही रहेंगे। तो अभी के लिए जो टीम हो रही है वो जो हो रही है कुछ इस प्रकार से, जहाँ पे कप्तानी मैंने वनिंदु हसरंगा, वाइस कप्तानी मैंने रशीद खान को दी है। अब ऐसा है मोहम्मद नबी भी अगर इनकी टीम फर्स्ट बल्लेबाजी करेगी तो एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे कप्तानी वाइस कप्तानी के, क्योंकि मैंने आपको बताया सामने लेफ्ट हैंडर्स की कमी नहीं है, तो ये बॉलिंग भी डाल सकते हैं और फर्स्ट बल्लेबाजी में बैटिंग भी आ सकती है, तो ये भी एक डिसेंट ऑप्शन रहेंगे। अभी देखो वो सिचुएशन के अकॉर्डिंग हम लोग को ये चीज़ें करना पड़ेगा, ठीक है। अदरवाइज वनिंदु हसरंगा और राशिद खान सेफ ऑप्शन है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के। जीएल में हजरतुल्लाह जजाई, नजीबुल्लाह, सी एस लंका, पी निशंका और दत्त बॉलर्स, जिसकी टीम पहले बॉलिंग करे, इनको आप ग्रैंड लीग में एज ए कैप्टन या वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। ट्रम्प पिक, चाहे स्मॉल लीग हो चाहे ग्रैंड लीग हो, तो रुक के आप कह सकते हैं कुशल मेंडिस जिनका सिलेक्शन कम है, राजा पक्सा, उस्मान गनी, इब्राहिम जदरान जो भी खेले वो, उसके बाद हसमतुल्लाह शाहिदी और करुणा रत्ने। ध्यान रखना इन लोगों का आप स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग हो, अगर आप रिस्क लेना चाहो तो इन प्लेयर्स पे रिस्क ले सकते हो। इसके अलावा कुछ भी चेंज होगा मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूँगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। जल्दी से जाके जुड़ जाइए, बिल्कुल फ्री है। और इस वीडियो को अगर आप पसंद करते हैं, आपने कुछ सीखा तो लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर देना। ऐसे ही हम आगे वीडियो लेके मिलते रहेंगे और फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पे दे दिया जाएगा, तो वहाँ जुड़ना मत भूलना। थैंक यू सो मच दोस्तों ये वीडियो वॉच करने के लिए। अकॉर्डिंग टू टॉस हम चेंजेस करेंगे टीम में, वो हम टेलीग्राम पे अपडेट कर देंगे। धन्यवाद ये वीडियो वॉच करने के लिए, तब तक के लिए जय हिंद।